Subscribe कीजिए Technical Guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए latest technology videos सबसे पहले देखने के लिए।
Namaskaar Dosto, मैं गौरव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं Tech Talks के फ्रेश एपिसोड में और लेके आया हूं आपके लिए बहुत ही कमाल की Tech news. तो चलिए शुरू करते हैं। This video is brought to you by Windscribe VPN. Check description for more information. मालूम है ना क्या करना है शुरुआत में, और ये दोस्तों अब आदत हो जानी चाहिए रोज की वीडियो करने की लाइक, because अक्सर होता है ये कि आप रह जाते हैं लाइक करने से पीछे, उसके बाद में आपके मन में जो प्यार है वो आगे निकल के आनी पाता है आपके फोन के स्क्रीन पे। तो दबाओ दोस्तों थम्स अप बटन को और हम आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। और यहाँ पर दोस्तों पहला अपडेट है वो निकल के आता है अमेजॉन की तरफ से, और अमेजॉन दोस्तों india में आने वाली एक सेल जो कि होगी the great Indian sale. यहाँ पे दोस्तों डिस्काउंट मिलने वाले हैं एप्पल प्रोडक्ट्स के ऊपर, वन प्लस प्रोडक्ट्स के ऊपर, और अगर आप काम में लेंगे अमेजॉन पे को तो यहाँ पे आपको कुछ और स्पेशल डिस्काउंट्स भी मिलेंगे। तो हो जाओ तैयार अगर आपको दोस्तों करनी है शॉपिंग। और ये जो सेल है शुरुआत होने वाली है इसकी 9 अगस्त से, चलेगी 12 अगस्त तक। दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है वो है india में दो नए फोन आए हैं उनके बारे में, और ये है दोस्तों इन्फिनिक्स की तरफ से। एक फोन का नाम है नोट 4, दूसरे फोन का नाम है हॉट 4 प्रो। और ये दोस्तों फोन जो है एक की प्राइस है आठ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए, दोस्तों दूसरा फोन उसकी प्राइस है सात हजार पांच सौ रुपए। आपको एवरेज सा हार्डवेयर मिलता है, कुछ चीजें अच्छी भी हैं, कुछ चीजें जो है वो अच्छी नहीं भी हैं। एकदम नया ब्रांड है, ना सर्विस का आता पता है, ना ये है कि भैया फोन मिलने के बाद में क्या होगा कैसा होगा। मैं फोन को देख चुका हूं, काफी भारी काफी मोटा सा उसमें फोन है, तो ऐसे में मैं पर्सनली रिकमेंड नहीं करता हूं। आपका मन हो तो आप ले सकते हो, लेकिन दमदार वाली बात है नहीं। रिव्यूज मिल जाएंगे बहुत सारे, बढ़िया है बढ़िया है, लेकिन सेंस नहीं है दोस्तों इस फोन को लेने के लिए। तो यहाँ जो अगला अपडेट निकल के आता है वो है भाई एप्पल के लिए। और यहाँ पे भैया india में पता नहीं कब बनेंगे आईफोन, मतलब मैन्युफैक्चरिंग होगी, असेंबलिंग होगी, कौन से फोन की होगी, आईफोन 8, आईफोन 12, आईफोन 15 हमको नहीं मालूम। बहुत दोस्तों जो है वो अपडेट चल रहा है कि भैया आईफोन बनने स्टार्ट हुए हैं, अभी तो ऐसी बनने स्टार्ट हुए हैं, उसके बाद में और आएंगे और आएंगे और आएंगे। यहाँ पे दोस्तों अभी जो है वो एप्पल ने अपनी एक और फ्रेश लिस्ट दे दी है और ये बोला है कि हम ये जो बात है india में मैन्युफैक्चरिंग की एकदम शुरुआत से स्टार्ट करते हैं, और बाकी दोस्तों जो एप्पल को छूट चाहिए टैक्सेस वगैरह में उसको लेकर दोबारा होगा डिस्कशन, उसके बाद में मालूम चलेगा कि आखिर india में कब से एक्चुअल तरीके से बड़े स्केल पे बनने स्टार्ट हो जाएंगे आईफोन्स। दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है वो है पेटीएम की तरफ से। और अब दोस्तों आप पेटीएम से सिर्फ पैसे नहीं भेज पाएंगे, अब आप भेज पाएंगे मैसेजेस भी, because Paytm अभी प्लानिंग कर रहा है कि देगा टक्कर व्हाट्सएप को, और बहुत जल्द दोस्तों अपना एक कुछ चैटिंग वाला मैसेजिंग वाला जो फीचर है वो लॉन्च कर सकता है। अब ये क्या होगा, कैसे होगा, कब होगा, कैसे दोस्तों होंगे ऑप्शंस वो नहीं मालूम, लेकिन पेटीएम जो है वो पूरी प्लानिंग कर चुका है कि अपने पास वो बहुत सारा बड़ा यूजर बेस है, उसको वो कैसे कहीं और डाइवर्ट करे और थोड़ा सा पैसा कमाए। तो यहाँ पे अब आप इसको प्रेफर करेंगे कि नहीं, because WhatsApp ने ना इतनी डीप जगह बना ली है कि ऑल्टरनेटिव जो है वो कोई दिखता ही नहीं है हमको, चाहे गूगल एलो आ गया हो, चाहे दोस्तों और कुछ आ गया हो। तो ऐसी पेटीएम का भी जो मैसेजिंग वाला फीचर लगता नहीं कि इतना हिट हो पाएगा, लेकिन देखते हैं कि जब आता है तो यहाँ पे हमारे लिए क्या फीचर्स लेके आता है।
दूसरा अगला अपडेट निकल के आता है वो है भैया बहुत ही गरम गरम न्यूज, और ये है दोस्तों Jio Phone के बदले, और यहाँ पर दोस्तों इंटेक्स ने निकाल दिया है अपना फोन। और बिल्कुल दोस्तों एक फोन नहीं है, यहाँ पे करीब बहुत सारे नौ अलग अलग फोन्स हैं। जो प्राइस दोस्तों है इसकी वो है सात सौ रुपए से लेकर पंद्रह सौ रुपए तक। और यहाँ पे दोस्तों इसमें से एक फोन ऐसा है जो आपको एग्जैक्टली Jio Phone जैसा ही मिलता है, जहां पे वही काई ओएस है, वही दोस्तों आपको उस तरह का ही सेम स्क्रीन सेम बैटरी वैटरी मिल जाती है। तो ये दोस्तों फोन है इंटेक्स के, ये है फोर जी VoLTE वाले फोन्स, कुछ है नॉर्मल टू जी फोन, कुछ है इसमें फोर जी फोन। तो ये मार्केट में दोस्तों देखते हैं कब तक आते हैं, और ये होंगे अनलॉक्ड फोन्स। तो इसमें आप आगे चल के कोई भी सिम काम में ले सकते हैं। तो भैया Jio Phone जो है उसका कॉम्पिटिशन दोस्तों बहुत ही तगड़ा चलना शुरू हो चुका है पहले से ही। अब देखते हैं कि आइडिया, Airtel, वोडाफोन, एयरसेल, बीएसएनएल ये वो क्या टक्कर दे पाते हैं Jio Phone को। दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है वो है लेनोवो की तरफ से, और ये है दोस्तों Lenovo K8 Note को लेके। ये दोस्तों india में लॉन्च होने वाला है नौ अगस्त को, और यहाँ पे एक और फोटो निकल के आई जिससे मालूम ही चलता है कि जो फोन है वो मिलेगा अमेजॉन एक्सक्लूसिव। अब ये जो फोन है ये के सेवन नोट मालूम है क्यों नहीं आया? Because note seven तो सेवन नोट कैसे हो सकता है। तो यहाँ पे दोस्तों अभी जो लेनोवो है वो एकदम फूक फूक के गेम खेल रहा है कि हमारा जो फोन है उसमें दूर दूर तक कहीं पे भी नोट सेवन, सेवन नोट दोस्तों नाम आए ही ना। तो यहाँ पे लॉन्च होने वाला है K8 Note, और यहाँ पे रिपोर्ट्स कहती हैं कि ये होने वाला है मीडियाटेक के हार्डवेयर के साथ में लॉन्च। कैमरा शायद ड्यूअल हो सकता है, प्राइस क्या होगी, क्या होंगे एग्जैक्ट स्पेक्स, देखते हैं दोस्तों नौ अगस्त को। दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है वो है भैया गूगल की तरफ से, और यहां पर दोस्तों अब प्ले स्टोर पे ऐप्स की आपको एक अलग कैटेगरी देखने को मिलेगी india में अगर आप यूज करते हैं प्ले स्टोर, जहां पर दोस्तों कुछ ऐसी ऐप्स होंगी जो कि है Made For India, यानी कि दोस्तों जो इंडियन यूजर्स हैं उनके लिए काफी सूटेबल है, उनके लिए स्पेशली डिजाइन करके डेवलप की गई है। तो यहां पर दोस्तों गूगल ये बोलता है कि ये एक स्पेशल कैटेगरी, स्पेशल बैच मिलने वाला है कुछ काफी ऐप्स को, जो स्टार्टअप्स हैं, जो कुछ ऐसे डेवलपर्स हैं जो चाहते हैं कि india के लिए रीजनल ऐप्स को डेवलप कर सकें, तो उसके बाद दोस्तों उनको ये मिलेगा ऐसा एक बैज, और उसके बाद जो ऐप्स हैं वो काफी अच्छे से प्रमोट की जाएंगी। इसके अलावा दोस्तों गूगल ने ये भी कहा है कि जो इंडियंस हैं वो जो पूरा खर्चा करते हैं प्ले स्टोर पे वो दोस्तों करीब तीन गुना बड़ा है पिछले वाले कंपैरिजन में। तो लोग अच्छे से इन ऐप परचेजेस भी कर रहे हैं, ऐप्स को परचेज भी कर रहे हैं, तो ये काफी अच्छी बात है। और ऐसे में अगर ऐसी Made For India दोस्तों और ऐप्स निकल के आती हैं तो ये बहुत ही अच्छा होगा। दूसरा अगला अपडेट निकल के आता है वो है भैया BlackBerry KEYone के लिए। मैं सुबह पहले वीडियो बना चुका हूं दोस्तों, जो फोन है उसको लॉन्च किया गया है करीब थ्री नाइन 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 नाइन, यानी करीब करीब उसमें चालीस हजार रुपए की प्राइस में। थोड़ा महंगा है भैया, डिपेंडिंग कि आपको फोन के बदले में क्या मिल रहा है। और india में मालूम है कि इतना बिक नहीं पाएगा, लेकिन अब जो यूजर्स हैं जिनको आदत है या जो ब्लैकबेरी के पुराने एकदम सच्चे यूजर्स हैं वो इसको परचेज करेंगे, लेकिन आप और मैं शायद इसको परचेज ना करें। और मैं इसको यूज करूंगा, लेकिन कितना कर पाऊंगा because अब आदत नहीं है यार, और बहुत पहले यूज क्या करते थे ब्लैकबेरी के क्वालिटी फोन्स, तो देखते हैं। लेकिन जो फोन दोस्तों है india में लॉन्च कर दिया गया, और अच्छी बात एटलीस्ट ये है कि india में आया है इसका एक लिमिटेड एडिशन जो कि ग्लोबली कहीं पे भी अवेलेबल नहीं है, सिर्फ india में ही आया है, तो वो एक अच्छी बात है। और बाकी यहाँ पे ब्लैकबेरी का ना सिर्फ नाम है, क्योंकि दोस्तों ब्लैकबेरी जो है वो लाइसेंस दे रहा है सिर्फ अपने नाम का, और बाद में टीसीएल जो है उसने भी आगे फॉरवर्ड कर दिया चीजें, तो ब्लैकबेरी का सिर्फ नाम चल रहा है और जो बनाने वाले हैं वो अलग है, बेचने वाले अलग हैं, और फोन आपके हाथ तक पहुंच रहा है किसी और नाम से। दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है वो है एक बहुत ही ऐसे कमाल के ऑप्टिकल सेंसर के लिए दोस्तों इसको डेवलप किया है कुछ साइंटिस्ट ने, और यहां पर दोस्तों जो सेंसर है ये डिटेक्ट कर सकता है बहुत ही छोटे छोटे ट्रेसेस, चाहे कोई ड्रग हो चाहे दोस्तों कोई एक्सप्लोजिव हो उसके। तो ये काफी इंटरेस्टिंग बात है जहां पे मतलब बहुत ही छोटे दोस्तों ट्रेसेस जो हैं उसको काफी हाई एक्यूरेसी के साथ डिटेक्ट किया जा सकता है कि भैया आपने ड्रग्स को कैरी किया या फिर आपके बैग में एक्सप्लोजिव थे, अभी थे कि पहले थे, या मतलब आपने कभी भी उसको अगर यूज किया है, तो ये काफी कमाल की बात है। और यहाँ पे दोस्तों एयरपोर्ट्स वगैरह पे जो काम में लिया जा सकता है, जहां पे डायरेक्टली जो स्कैनिंग होती है पैसेंजर्स की उसके थ्रू पता लगाया जा सकता है कि भैया ड्रग्स या फिर एक्सप्लोजिव्स का कोई लिंक है या फिर नहीं। दूसरा अगला अपडेट निकल के आता है वो है भाई एसेंशियल फोन PH1 को लेके, और यहां पर दोस्तों इस फोन का पहला स्क्रीनशॉट अभी जाके एक आया है सामने। मतलब फोन को बिना हाथ में लेके कोई ठीक से देख नहीं पाया, बस कंपनी ने फोन जो है वो लॉन्च कर दिया, लोगों ने इसको प्री बुक कर दिया, लेकिन लोगों तक फोन अभी तक पहुंच नहीं पा रहा है। तो अभी इसका आया है निकल के पहला स्क्रीनशॉट, और अब ये देखते हैं कि जो फोन है वो मार्केट में एक्चुअली कब तक आता है यार, क्योंकि मानते हैं नई कंपनी है लेकिन एटलीस्ट जो वादा किया वो निभाना पड़ता है, वरना लोगों का जो भरोसा है ना वो उड़ जाता है फिर ऐसे कंपनी से। दूसरा अगला अपडेट निकल के आता है वो है भाई यहाँ पे LG V30 को लेके। इसका भी दोस्तों कुछ डिजाइन सामने लीक होके आ गया है फोन का कि फोन दिखने में कैसा होगा। और यहाँ पे बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है कि इस फोन का जो कैमरा है वहां पे आपको मिल सकता है f1.6 का एपर्चर। ये दोस्तों बहुत ही कमाल की बात होगी बिकॉज करंटली आपको मिलता है सैमसंग S8 में 1.7 का, तो 1.6 में दोस्तों और कमाल की लो लाइट परफॉर्मेंस और कमाल की आपको मिलेगी फास्ट शटर स्पीड्स, तो अच्छी बात है। और मतलब बहुत ही एक कमाल दोस्तों हो सकता है शायद कैमरा फोन, लेकिन देखते हैं कि एग्जैक्टली LG क्या कर पाता है V30 के साथ में। दूसरा अगला अपडेट निकल के आता है वो है एक बहुत ही कमाल के ऐसे बैकपैक के लिए जिसमें लगा है पीछे प्रॉपर कंप्यूटर और जिसकी मदद से आप वीआर जो है या फिर एआर जो है वो काफी अच्छे से एंजॉय कर पाएंगे। ये दोस्तों आता है एचपी की तरफ से, और यहाँ पे जो लोग जिनको ट्रेनिंग की जरूरत पड़ती है अपने जॉब्स में वो भी उसको पहन लें, उसके बाद दोस्तों लगा ले अपना एआर हेडसेट और उसके बाद में एंजॉय कर सकते हैं एआर या फिर वीआर को। तो ये काफी पावरफुल कंप्यूटर है। ऐसा एक जोटैक का भी आया था दोस्तों पहले, लेकिन आप इमेजिन करो कि क्या आप ऐसा कंप्यूटर यूज करना पसंद करोगे अगर आपको गेम्स खेलने हैं, आपने बस पीछे उसको पहन लिया और बाद में आप गेम्स खेल रहे हो और उसको बाद में आप चाहो तो डॉक भी कर सकते हो एक ट्रेडिशनल कंप्यूटर की तरह काम में लेने के लिए। दोस्तों जो डिवाइस है ये आता है एचपी की तरफ से। दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है वो है भाई एप्पल के लिए, और यहाँ पे दोस्तों जो आईफोन 8 आने वाला है उसमें दो नई बातें सामने आई हैं। पहली बात तो ये कि देखो जो फोन है उसका जो स्क्रीन दोस्तों रेजोल्यूशन है वो बढ़ने वाला है। पहली बार एप्पल जो है वो छलांग लगाने वाला है फुल एचडी से ऊपर, तो ये बहुत ही एक अच्छी बात है। दोस्तों दूसरा अपडेट है वो ये है कि यहाँ पे एप्पल जब आपके फेस को डिटेक्ट कर रहा होगा तो यहाँ पे दोस्तों सिर्फ ये आपका चेहरा जो है वो नहीं देख रहा है, लेकिन उसके अलावा आपके चेहरे के बहुत सारे अलग अलग फीचर्स को भी देख रहा है। फिर चाहे दोस्तों कोई डिंपल हो, चाहे कोई मार्क हो, चाहे आपका मुंह थोड़ा सा टेढ़ा हो, चाहे खिंचा हुआ हो, चाहे आप साइड में देख रहे हो, चाहे आप टेढ़े देख रहे हो, यहाँ पे दोस्तों सभी चीजें जो है वो मॉनिटर की जाएंगी। उसके बाद में शायद फेस ट्रैकिंग या फिर कुछ यहाँ पे कमाल करने वाला है एप्पल। देखते हैं कि क्या चल रहा है एप्पल के दिमाग में जब निकल के आते हैं आईफोन सामने सितंबर के महीने में।
दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है वो है मसराटी की तरफ से। और यहाँ पर दोस्तों मसराटी ने भी अनाउंसमेंट कर दिया है कि 2019 के बाद से जितनी भी गाड़ियां आएंगी मसराटी के नाम पे दोस्तों वो होंगी सभी की सभी कंप्लीटली इलेक्ट्रिक। तो यहाँ पे दोस्तों बीएम जो है वो अनाउंस कर चुका है, उसके अलावा वोल्वो जो है वो भी अनाउंस कर चुका है और अब यहाँ पे मसराटी दोस्तों जो है वो भी आने वाला है इलेक्ट्रिक कार्स की दुनिया में और ये होने वाली है कंप्लीटली इलेक्ट्रिक कार्स। तो आगे चल के हमको यही देखने को मिलने वाला है कि भाई जितने भी बड़े ब्रांड्स हैं दोस्तों, जितने भी कंपनीज हैं वो सभी बनाने वाली हैं सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रिक कार्स। और तभी तो सही है ना कि india में 2030 के बाद सिर्फ इलेक्ट्रिक कार्स चलने वाली हैं। दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है वो एक बहुत ही अच्छी चीज के बारे में है। ये होता है दोस्तों कुछ फेक न्यूज वाला मामला, जहां पे आपने शायद सुबह से आज देखी होंगी बहुत सारी पोस्ट सोशल मीडिया पे, जहां पे दोस्तों फोटो ये निकल के आती है कि एक स्टूडेंट है ट्वेल्थ क्लास के जिनको गूगल ने हायर कर लिया है 1.44 करोड़ रुपीस के एनुअल पैकेज के लिए, और ये दोस्तों सिर्फ ट्वेल्थ क्लास के हैं और ये काम करेंगे ग्राफिक डिजाइनर का, जो इनका नाम है वो है हर्षित शर्मा। लेकिन ये दोस्तों न्यूज फेक है, गूगल ने कंफर्म कर दिया है कि ऐसा कोई भी जो है वो हायरिंग नहीं हुई है किसी की भी। तो ये न्यूज कहां से स्टार्ट हुई, कैसे स्टार्ट हुई नहीं मालूम, लेकिन व्हाट्सएप मैसेज हो दोस्तों, Facebook मैसेज लोग दबा के शेयर कर रहे हैं, जानते नहीं है उसके पीछे की असलियत क्या है। लेकिन यहाँ पे दोस्तों जो न्यूज है वो निकल के आती है कि ये है एक फेक न्यूज। दोस्तों ये सारे आज के अपडेट्स, मुझे उम्मीद है कि वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको कोई सवाल सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक शेयर नहीं किया है तो लाइक भी दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी वीडियोस लेके आता रहता हूं। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।